राम जय राम जय जय राम। देह त्यागिता कीर्ती मागे उरावी मना सज्जना हेची क्रिया धरावी। मना चंदनाचे परित्वा झिजावे परियंतरी सज्जनानी बाबा देह त्यागिता कीर्ती मागे उरावी। अर्थात देह त्यागिता मतलब जब हम हमारे देह का त्याग करते हैं, इसका अर्थ ऐसा है कि हर ज़िंदगी में मृत्यु तो अनिवार्य है, मृत्यु तो एक दिन आना ही है। इसे हम कहते हैं कि देह त्यागिता। जब हम देह त्याग करते हैं, एक देह से दूसरे देह में जाते हैं तो वह देह जो ज़िंदगी जीता है, उस ज़िंदगी में ऐसे कार्य करने करने चाहिए कि जिससे उसकी लोग सराहना सराहना करें, उसकी लोग स्तुति करें, उसके लिए लोग तारीफ़ करें, उसको लोग भगवान के जैसा माने। इसका मतलब कि उस, उसके मृत्यु के बाद भी उसकी कीर्ति उसके पीछे रहनी चाहिए। मना सज्जना हेची क्रिया धरावी। मना सज्जना हेची क्रिया धरावी मतलब जो पहले पंक्ति में हमने कहा था कि देहत्यागिता कीर्ति मा, मागे उरावी मतलब हमारे मृत्यु के बाद भी हमारी कीर्ति पीछे उड़नी चाहिए। ऐसी हमसे ऐसी हमसे प्रभु श्री राम जी क्रिया करके लेने चाहिए कि हम अच्छी तरह से सबकी सेवा करें, सबकी स्तुति करें। हमारी और इसी का फल मिले कि हमारे मृत्यु के बाद भी सब हमारी सराहना करें, हमारे लिए अच्छे शब्द बोले, हमें अच्छी आदमी की जैसा आ, हमारी स्तुति करे। तो वो हमारे तो वो वो हमारे कार्य कैसे होने चाहिए? तो अगली पंक्ति में रामदास जी बोलते हैं कि मना चंदना से परिता जिजावे परी अंतरी सज्जनानी ववावे। मतलब इधर वो मना चंदना से परितवा जिजावे मतलब इधर वो चंदन का के बारे में बोलते कि चंदन कैसे शीतल रहता है और वो खुद पिघलता है और पिघलते समय अपनी सुगंध चहुबाजू फैलाता है। अपनी सुगंध से सब जन को आकर्षित करता है, उनको आनंद देता है। उनके तो सबको आनंद देता है। हमारी भी क्रिया चंदन के जैसे ही होनी चाहिए। हम खुद जीतने चाहिए, हम खुद कष्ट झेलने चाहिए, लेकिन सबको आनंद देना चाहिए, सबके हित में अपना हित देखना चाहिए। तो ऐसे करने के बाद हमें हमारी कीर्ति पीछे रहेगी और सब जन हमें, हम, हमारे लिए अच्छे बोलेंगे। यही शिकवण हमको ramdas swami जी ये श्लोक में देते हैं। श्री गुरुदेव दत्त श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम।